नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे नोमी क्लास का पार्ट नमबर चार सामले सपनों की याद, सामले सपनों की याद के लेखक हैं जाबीर हुसेन, आज हम पहले पढ़ेंगे जाबीर हुसेन के जीवन के बारे में, सबसे पहले हम उनके जनम के बारे में पढ़ेंगे कि जाविर हुसेन जी का जनम बिहार के नालंदा जिले के नो नहीं राजगीर नामक गाउं में सन 1945 में हुआ उन्होंने अपनी आरंभिक शिक्षा गाउं की पाटशाला से ही पूरी की और उन्होंने अपनी में की परिक्षा अंग्रेजी विशे में पास की अब हम उनकी पर्मुख रचनाओं के बारे में पढ़ेंगे उनकी पर्मुख रचनाओं हैं जो आगे है डोला बीवी का मजार अतीत का चेहरा एक नदी रेत भरी उनकी पर्मुख रचनाओं हैं अब हम आगे उनकी साहित्तिक विशेस्ताओं को पढ़ेंगे लेखक जावेर हुसैन ने अपने युग के सामाजिक जीवन का बहुत ही गहन अध्यन किया है उन्होंने अपने सामाजिक जीवन में होने वाले अनुभाओं को अपने रचनाओं में सजेव चितरन किया है किया है और समाज में एक आमात्मी के जीवन में जो संघर्ष आते हैं उन संघर्षों को भी लेखक जावीर हुसैन ने अपनी रचनाओं में लिखा है अब हम पढ़ेंगे लेखक जावीर हुसैन की भाषा शैली कि लेखक जावीर हुसैन की जो भाषा शैली थी उसमें हिंद उर्दू और अंग्रेजी भाशा पर उनका समान अधिकार था। उन्होंने अपनी रचनाओं में इन्दी में तत्सम शब्दों के साथ साथ उर्दू का भी प्रियोग किया है। उन्होंने व्यक्ति चित्र का भी सचीव रूप से वर्णन किया है। ये हमने पढ़ा है आज लेखक जावीर हुसेन का जीवन परीच है। एक बार हम जल्दी से फिर से रिवाईज कर लेते हैं कि उनका जनम विहार राज्ये के नालंदा जिले के नो नहीं राजगीर नामक गाउं में सन 1945 में हुआ। उनकी शिक्षा में हम पढ़ेंगे कि उनकी आरंभिक शिक्षा ग का चेहरा और एक नदी रेत भरियून की परमुख रचनाई हैं। और उनकी साहतिक विशेस्ताओं में उन्होंने अपने युग के सामाजिक जीवन का ध्यान की किया है। अपने अनुभाव को अपनी रचना के दवारा बताया है। और उन्होंने समाज की विश्मताओं के वर्णन करने के साथ साथ एक आम आदमी के साथ जो जीवन में संघर्ष उत्पन होते हैं उनका भी वर्णन किया है। और लास में हम पढ़ते हैं उनकी भाशा शैली कि लेखक जावीर हुसेन को हिंदी अंग्रेजी और उर्दू भाशा उनका ज्यान था। उनका उनके हैं तो बच्चो आज की क्लास में हमने किया है लेखक जावीर हुसेन का जीवन परिच्च है। कल की क्लास में हम करेंगे सामले सपनों की यादपाट का अध्य है।